ओम साही नहो नमा, श्री साही नहो नमा, जैजै साही नहो नमा, सद्धकुरु साही नहो नमा, ओम साही राम जै साही राम आप सबका स्वागत है साही तेरे नाम चैनल में मैं साही जोती आज फिर लेकर आई हूँ सवाल आपके जवाब साही के वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करती हूँ जो लोग चैनल पर डाये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जिससे हमारी कोई भी नियू वीडियो की आपके पस नोटिफिकेशन आ जाए और साथी बेल आइकोन को दबाना मत भूलिए तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दो मिनट के लिए बाबा का ध्यान कर लीजिए ऐसा सूचे कि आप शिर्डी समादी मंदिर में खड़े हैं और प्रात्ता कर रहे हैं साई बाबा से कि है साई नात हमारे संचे यानी हमारे कन्फ्यूजन को दूर करें हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्ब करें उसके बाद आपको स्क्रीन पर दिखाये जा रहे हैं फोर गिफ्ट में से फोर बॉक्स में से आपको वन चूस करना है अगर आपने पेंग कलर का बॉक्स चूस करा है तो आपका लखी नंबर होगा तो आपका लखी नंबर होगा 623 दूसरों की उन्नती देखकर इश्या करना छोड़े दूसरों की वह कारे देखें जिनसे उन्होंने उन्नती की है स्वेंबी कर्मत बरें और इश्या पर आस्था रखें आपकी भी उन्नती हो जाएगी यहां पर साही बाबा आपको बता रहे हैं कि किसी और की सक्सेस यानी उन्नती की तरफ ना ध्यान दे उनकी उन्नती को देखकर कोड़ने या जैलिस होने के बजाए अपनी मेहनत पर ध्यान दे लोगों की उन्नती से जल्लेगी बजाए उनके हार्ट वर्क से तुम भी कुछ सीखो और जिन्दगी में आगे बढ़ो और साधी इश्वर की भक्ती करते रहें अराद्धा करते रहें तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगर किसी ने रेड बॉक्स चूस करा है गिफ्ट चूस करा है तो उनका लखी नमबर होगा 310 यह काल कठिन वा कश्कारी है पार उतरना हो तो श्री साई की शरण की नोका अपनी श्रद्धा और विश्वास के चपूँ से चलाएं खुदा सदा ना खुदा से बड़ा होता है यानि कि यहाँ पे आपको उतर मिला है कि यह जो समय आपके जीवन में चल रहा है बहुत मुश्किल चल रहा है आपका साई बाबा पर श्रद्धा रखो विश्वास रखें बाबा की शरण में रहें वो ये बुरा वक्त भी पार करवा देंगे उन पर पूर्ण रूप से श्रद्धा रखें क्योंकि इश्वर से बड़ा कोई नहीं होता है कोई दुप बड़ा नहीं होता है इश्वर के आगे तो चली आगे बढ़ते हैं अगर किसे ने सी ग्रीन कलर का गिफ्ट चोस करा है तो उनका लखी नंबर होगा तो उनका लखी नंबर है उनका लखी नंबर है 549 अच्छा समय हो या बुरा श्री साई का चिंतन ना छोड़े समय कभी एक सा नहीं रहता अधा धहरे रखे ना तो बहुत शोक्षी होता है ना बहुत हर्श तोनों सित्यों में जो सम रह सकता है वही ग्यानिवा सैयमी महान आनन्द उठाता है यहां आपको उत्तर मिला है कि चाहे जीवन में अच्छा समय चल रहा हो या फिर बुरा समय चल रहा हो साई बाबा को हमीशा याद करते रहे उनती अरादना करते रहे जैसा भी टाइम चल रहा हो लाइफ में अच्छा या बुरा सैयम बनाना बहुत जरूरी है सैयम रखना बहुत जरूरी है क्योंकि समय एक समान नहीं रहता है और जो इनसान सुख दुख में जीवन में धैरे पेशिंस रख पाया वही व्यक्ति असल में खोश रह सकता है लाइफ में तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगर किसी ने लेमन कलर का गिफ्ट चूस करा है यानि येलो वाला गिफ्ट चूस करा है तो उनका लखी नंबर होगा उनका लखी नंबर है उनका लखी नंबर है 699 भेद भाव मन से निकाल दे व्यर्थ के आडंबर वा परदर्शन में न पड़े फूल खिलता है तो सुगन स्वेम फैल जाती है सूरे निकलता है तो प्रकाश स्वेम हो जाता है उन्हें निडोरा नहीं पीटना पड़ता जब गुण आ जाते हैं तो प्रभाव स्वेम फैल नहीं लगता है यहां पर साइब आपको समझा रहे हैं कि मन को किसी भी तरह के भेद भाव यानि की डिफ्रेंसेस को मन से निकाल दीजिए कंपेरिजन करना छोड़ दो अपनी लाइफ को और अपनी लाइफ को सिंपल तरीके से जीओ शो आफ ना करें दिखावा मत करें जिस तरह फूल खिलता है तो उसकी खुश्बू स्वेम अपने आप फैलती है सूरे निकलता है तो उसकी रोश्री भी अपने आप ही पिरकाश फैलाती है उसी तरह अगर आप में कोई गुड क्वालिटीज है अच्छे गुड है तो आपको सफलता की सीडी चड़ने के लिए कोई भी नहीं रोग सकता है तो चलिए ये वीडियो यहीं पे एंड करने का टाइम आ गया है I hope कि आपको अपनी प्रश्टों के उत्तर मिल गए होंगे इसी आशा के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अच्छे कारे करते रहे किसी का दिल न दुखाए और साही बाबा की बताये हुए मार पर चलते रहे Positive Thought of the Day is इंसान जितना online होता जा रहा है इंसानियत उतनी ही offline हो दी जा रहे है Om Sairam Jai Sairam इंसानियत रहे है झाल